जै श्री राम, सच्छे अकाल, आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत है एक और बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो में आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ट्रेडर की जनम कुंडली क्या होती है आप अपनी जनम कुंडली कैसे बना सकते हैं और कुंडली में कौन से ऐसे योग होते हैं जिनके आधार पर ये तै होता है कि आप ट्रेडिंग में पैसा कमाएंगे या ट्रेडिंग में प देखा है तो वो वीडियो जरूर से देखिए उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है यह जो वीडियो है अगर इसको देखकर आपने सही रिकॉर्ड बनाए है एकसल शीट तयार की है अपने रिकॉर्ड की तो आपके हाथ में है आपकी अपनी जनम कुंडली और इसी जनम रिकॉर्ड्स देखते हुए मुझे बहुत अर्सा हो गया है एक नजर किसी भी ट्रेडर का रिकॉर्ड्स देख लिया जाए तो तुरंट पता लग जाता है कि ये कभी कमा पाएगा या नहीं इसके ट्रेडिंग में क्या गलती है ये तुरंट सामने आ जाता है देखें जैसे जनम कुंडली में अलग-लग तरहा के योग होते हैं बिलकुल वैसे ही योग आपको ट्रेडिंग रिकॉर्ड्स में भी देखने को मिλते हैं अब इनको कुछ नाम मैंने दिये हैं जिससे कि ये आपको पता लगे और आप अपने भी ट्रेडिंग रिकॉर्ड्स देख करके इन योगों को ढूंड पाएं तो आए देखते हैं कुछ है कैसे योग जो की अलग-अलग कुंडलियों में यानि की अलग-अलग ट्रेडिंग रिकॉर्ड्स में होते हैं और इसमें हमारी मदद की है दो हमारे नियमित दर्शकों ने एक का नाम है जोतिका और दूसरे का नाम है पदम जिन्हों ने हमें अपने ट्रेडिंग रिकॉर्ड्स भेजे मैंने दोनों के ट्रेडिंग रिकॉर्ड्स का आकलन किया और उनमें जो योग छुपे हुए हैं वो मैं अब आपके सामने रखने जा रहा हूं तो देखिए ये जोतिका जी का ट्रेडिंग रिकॉर्ड याने कि उनका वहीखाता है जैसे आप देख पा रहे हैं कि बिलकुल काईदे से उन्होंने वहीखाता बनाया है सारे इसमें columns भी हैं और entries भी उन्होंने बाकाईदा की हैं नीचे अगर आप देखते हैं तो 12 entries याने कि 12 trades में से मात्र 4 trades में ही उनको मुनाफ़ा हुआ है आ trades में नुकसान देना पड़ा और इस से इनके कुंडली में याने कि इनके इस बहीखाते में एक योग बन गया जिसका नाम मैंने रखा है सहस्त्र बान योग याने कि अंग्रेजी में कहें तो death by a thousand cuts इतनी दर्दनाक स्थिती होती है ये जिसमें लगातार आपको stop loss देते रहना पड़ता है और फाइदे के सौधे कभी कवार ही देखने को मिलते हैं ऐसा ट्रेडर बहुत समय तक ट्रेड नहीं कर पाता है और उसकी पूझी नष्ट हो जाती है और उसका मनोभल भी चकना चूर हो जाता है देखिए अब आपको क्या करना चाहिए इस योग का उपाय क्या है कि आपको सबसे पहले ट्रेडिंग सीखनी चाहिए आपको टेकनिकल अनेलेसिस आना चाहिए कोई सिस्टम का इस्तमाल करना चाहिए तब ही आप इस योग से उबर पाएंगे तो आईए देखते हैं पदम जी के ट्रेडिंग रिकॉर्ड याने कि उनका बही खाता आप उन्हों में ने भी देखिए बहुत कमाल के बही खाते रखे हैं और वाह वाह अगर आप उनका स्ट्राइक रेट देखेंगे तो दंग रह जाएंगे बारा मेंसे नौ ट्रेड्स में पदम जी ने कमाया लेकिन बावजूद उसके उनका अंत में रिजल्ट देखिए भारी नुकसान उनको हो रहा है और उसकी वज़ा क्या है कि उनके इस खाते में एक योग है जिसका नाम मैंने रखा है हानी प्रीत योग याने कि नुकसान के एक ट्रेड को लंबे समय तक पालने की वज़े से ये नुकसान इनको हुआ है गौर से देखेंगे तो जो पहला इन्होंने ट्रेड लिया आईजील का इसमें सबसे भारी नुकसान इनको हो रहा है अब ये देखिए यहां हुआ क्या होगा कि पदम जी ने ट्रेड लिया होगा लेने के बाद थोड़ा नीचे आया स्टॉप लॉस के लेवल तक आया स्टॉप लॉस देने के उनकी एक्छा नहीं हुई उन्होंने कहा भई कौन नुकसान भुगते थोड़ा इंतजार करते हैं शायद दाम हमारा लोटा है और इस उमीद में वो दाम लुड़कता चला गया और अंत में पदम जी को बहुत नीचे के लेवल्स पर उसको काटना पड़ा तो ये है योग जिसका नाम है हानी प्रीत य पड़ना है और कभी भी एक बड़े नुकसान से आपको बचना है अब गौर से इनकी ये शीट देखेंगे याने कि इनके बहिक हातों को स्टुड़ी करेंगे तो आप पाएंगे कि योगों के धनी है पदम जी देखें एक और योग इनकी इस रिकॉर्ड में इस बहिक हात का कभी 10,000 का कभी 7,000 का तो इस तरह छोटे छोटे प्रॉफिट्स देखने को मिल रहे हैं नुकसान देखिए एक ट्रेड में एक लाग से जादा दूसरे ट्रेड में 50,000 से जादा तो ये जो बड़े बड़े लॉसेज हैं इसी की वज़े से अंत में पदम जी को नुकसान हुआ तो ये योग हुआ कि अलप लाब और अधिक विनाश तो ये इस योग से बचने का तरीका के प्रॉफिट और रिस्क के बीच में एक तालमेल होना चाहिए जिसको हम कहते हैं रिस्क रिवार्ड रिशो जब तक ये रिस्क रिवार्ड रिशो बराबर नहीं होगा नाम मैंने रखा है अकारण वेपार योग याने की बिना किसी ठोस वज़ा के ऐसे ही भाग्य अजमाईश में आप ट्रेड ले ले लेते हैं देखें आप और मैं कभी शर्ट लेने जाते हैं तो सेल्समेंट से कितने सवाल करते हैं शर्ट पहनने के बाद उससे पूछते हैं हम पर जच रही है या नहीं जचती है इसमें कोई और साइज है कोई और कलर है जबकि शर्ट कितने के आती है उसके बावजूद भी इतना सवाल जवाब हम लोग करते हैं शेर खरिदते समय बिलकुल सोच विचार के लिए समय नहीं होता हमारे पास अब देखिए इनके जो रैशनेल है याने कि जो कारण लिखे हुए है जोतिका जी ने और पदम जी ने ये देखेंगे तो आप खुद ही हस पड़ेंगे कोई वज़ा ही नहीं है कई बार कितने सारे ट्रेड्स में बिना किसी कारण के इन्होंने खरीद फरोग की नतीजतन बड़ा नुकसान इनको हो गया तो देखे अगर कारण के बिना आप खरीदेंगे तो नुकसान होना तै बात है और आपकी कुंडली में एक योग आ जाएगा जिसका नाम मैंने रखा है अकारण व्यपार योग तो देखे एक और योग है जो कि बहुत सारे ट्रेडर्स के बही खाते में मुझे दे हैं नुकसान वाले सौदों में भागयवश आपकी कौंटिटीज बड़ी-बड़ी होती हैं आपकी कौंटिटीज कंसिस्टेंट नहीं होती हैं तो यह जो योग है यह इनकंसिस्टेंट कौंटिटीज याने की मात्रा कुमात्रा आपको करना क्या है अपनी कौंटिटीज क बराबर रखना है तब आप इस योग से उबर पाएंगे देखे चाहे ट्रेड प्रॉफिट में जाए या लॉस में आपको बराबर वैल्यू में उस टॉक को खरीदना है माल लीजे आप एक समय पर एक लाख रुपे के शेर्स खरीदें तो हमेशा एक ही लाख रुपे के शे की जनम कुंडली याने की अपने ट्रेडिंग के बहिखाते को स्टडी कर सकते हैं तो मैं उमीद कर रहा हूं कि आप सब अपने ट्रेडिंग रिकॉर्ड याने के अपने बहिखातों को अच्छी तरह जाचेंगे और देखेंगे कि कहीं आपके बहिखातों में ये पांच य के रिकॉर्ड को मैं देखूं जांचू और आपको सला दूँ तो वो भी मुम्किन है आप अपने रिकॉर्ड मुझे भेज़ें भेजने का तरीका बहुत यसान है आप ट्विटर पर भेज सकते हैं फेस्बुक पर भेज सकते हैं आप चाहें तो यहीं यूट्यूब कुछ मेरे साथ शेयर कर सकते हैं और मैं आपको बताऊंगा कि आपके कुंडली में यानि कि आपके ट्रेडिंग रिकॉर्ड में कौन से योग हैं और उसका क्या उपाए हैं अधिके मेरी बाचीत बड़ी गंभीरता से आप लोगों सुनी इसके लिए आप सबका हरिदे से धन्यवाद आगे भी इसी तरह के वीडियो में आपके सामने लाता रहूँगा और आपके ट्रेडिंग में निखार लाने में छोटी सी भूमिका मैं जरूर निभाऊंगा तो धन्यवाद आप सबका आजाने से पहले हमेशा की तरह एक चैनल को जरूर सस्क्राइब करें और ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें